हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि गाइस अगर आपके भी मोबाइल के कीबोर्ड में यहां पर देखें इमोजी वाला उप्सन सो नहीं हो रहा है तो कैसे आप इसे इनेबल कर सकते हैं कैसे इस प्रॉलम को सोल्ड कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो गाइस वीडियो को लाश तक देखते रहे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो guys करना किया सबसे पहले आपको mobile के settings में जाना है mobile के settings में जाने के बाद अब आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है और एक settings खोजना है additional settings तो आप पने phone में चेक कर लेना additional settings पे click करना है फिर आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा देखे keyboard and input method आपको keyboard पे click कर देना है फिर आपको यहाँ पर available keyboard में मिलेगा जी बोड़ आपको इस जी बोड़ वाले option पे click करना है जैसे click करेंगे यहाँ पर preference नाम की एक setting मिल जाएगी आपको इस setting पे click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर so emoji switch की का option मिलेगा इसी option को यहां से चालू कर देना है चालू करने बाद आपको बैक आना है जैसे ही बैक आएंगे अब आपको open करना अपने keyboard को किसी भी एप में open कर सकते हैं और जैसे ही open करेंगे यहां पर आप देख पा रहे हैं कि emoji वाल option आ चुगा है इस पे click करते हैं दखें emoji सो हो रहा है यह देखिए तो guys इस तरीके से आप enable कर सकते हैं आप चाहें तो direct यहीं से भी enable कर सकते हैं keyboard को कहीं पर open करना फिर इस देखें T के उपर setting पे click करना फिर आपको preference पे click करना है यहां पर option है preference और देखें यहां से अगर यह बंद रहेगा तो चालू कर देंगे फिर ए ओप्सन जो रहेगा इनेबल हो जाएगा तो आज कीडियों बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बोक्स में आणला है झायक दोस्तूं है वे नाइश टे